ओके, सो आज हम डिस्कस करने वाले हैं gas laws. तो gas laws हो गए हमारे तीन, एक होता है Boyle's law, एक होता है Charles law, एक होता है Avagadro's law. तो सबसे पहले हम Boyle's law करते हैं। और हाँ, मैंने इन सब के pdf जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब जो Boyle's law है वो बोलता है कि at constant temperature the volume of a given gas is inversely proportional to its pressure. यानी कि जब हमारा जो एक गैस रखी हमने उसका temperature कांस्टेंट रखा, temperature हमारा सेम है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, जो हमारा volume है गैस का वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा pressure के। मतलब अगर हम volume को बढ़ाएंगे तो pressure घटेगा, और अगर हम pressure को बढ़ाएंगे तो volume घटेगा। और इस चीज़ को हम मैथमेटिकली लिखते हैं V is directly proportional to one upon P। और इसकी जो डेरिवेशन है वो हम करते हैं इसकी KINETIC GAS EQUATION से, जो हमने पिछले टॉपिक में पढ़ी थी, जो कि होती है P V is equal to one by three M N U square. अब यहाँ पर वन बाई थ्री तो एज कॉन्स्टेंट ही है क्योंकि ये एक कॉन्स्टेंट वैल्यू है, और जो एम है वो है हमारा मास, मास भी कांस्टेंट है, एन है हमारा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स वो भी कांस्टेंट है, और यू है हमारा रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी जो कि कांस्टेंट है। अब इस जब हमें पता लगे कि ये सारी चीज़ कांस्टेंट है तो हम इसकी जगह लिख देंगे कांस्टेंट, और ये हो जाएगा P V is equal to constant. अब, आ, अब हम जब भी कांस्टेंट वाली चीज़ को हटाएंगे तो यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी का साइन लग जाएगा, क्योंकि जैसे हम कई बार प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाते हैं तो वहाँ पे कांस्टेंट लग जाता है, तो इसमें उसका उल्टा होगा, कांस्टेंट को हटाएंगे और प्रोपोर्शनलिटी का साइन लग जाएगा। अब ये हो जाएगा P is inversely proportional to V, या फिर P is directly proportional to one upon V, और ये होता है हमारा Boyle's law. अब इसे जो याद करने की ट्रिक है वो है ऐसे, हम बॉयल्स को बोल सकते हैं कि बॉयल जो है वो है हमारा बॉय, और पी वी मीन्स पिया। अब बॉय ने क्या पिया, अब बॉय ने या तो दूध पिया या तो आ, पानी पिया या तो कुछ भी पिया। तो इसी तरीके से हम याद कर सकते हैं कि बॉय ने कुछ पिया। ये हो गया Boyle's law का ट्रिक। ओके, सो अब हमारी जो नेक्स्ट चीज़ है वो है हमारी Charles law. तो Charles law बोलती है एट कांस्टेंट pressure. हमने Boyle's law में हमने temperature कांस्टेंट माना था और Charles law में हम pressure को कांस्टेंट मानेंगे। तो जब हम pressure को कांस्टेंट माना तो इस कंडीशन में the volume of a given gas is directly proportional to the absolute temperature. तो जो हमारा volume होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एब्सोल्यूट temperature का, और इसे हम लिखते हैं V is directly proportional to T, और ये साइन होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का। अब बात आती है कि एब्सोल्यूट temperature है क्या। तो एब्सोल्यूट temperature को हम डिफाइन करते हैं। एब्सोल्यूट temperature वो temperature है जब तो केल्विन स्केल की रीडिंग है वो ज़ीरो केल्विन हो, यानी कि सबसे लोएस्ट temperature को हम बोलते हैं एब्सोल्यूट temperature. और अगर हम इसे डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करेंगे तो ये आता है minus two hundred seventy three degree centigrade.
अब जो इसकी डेरिवेशन है वो हम करते हैं ideal gas equation से। तो हम ideal gas equation होती है जो P V is equal to N R T. अब यहाँ पर जो हमारा पी है वो तो कांस्टेंट है क्योंकि हमने इसकी डेफिनेशन में मान ली कि when pressure is constant and N is number of molecules, अब वो भी कांस्टेंट है, और आर तो है वो होता है हमारा गैस कांस्टेंट और इसकी वैल्यू होती है 8.314 joule kelvin inverse mole inverse. Okay, so जब हमें पता लग गया कि हमारा pressure भी कांस्टेंट है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी कांस्टेंट है और आर भी कांस्टेंट है, तो हम लिख सकते हैं V is direct proportional to T या फिर T is direct proportional to V। अब इसकी जो टिप है वो बड़ी इजी है। देखो चार्ल्स को हम समझेंगे चार और T V, T is direct proportional to V को हम समझेंगे टी वी। तो हम इसकी ट्रिक बनाते हैं कि चार लोग टी वी देख रहे हैं, चार लोग टी वी देख रहे हैं, तो यहाँ से हम Charles law को लर्न कर सकते हैं। ओके, सो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Avagadro's law. तो Avagadro's law बोलता है कि जो हमारा pressure and temperature constant हो, जब हमारा pressure and temperature constant हो, जो volume है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की, यानी V will be directly proportional to N, ये volume और ये नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। अब इसमें जो एक नोट करने वाली बात वो ये है कि जो volume हम यूज़ करेंगे वो सेम होगा। तो अब इसकी जो डेरिवेशन है वो बड़ी इजी है, P V is equal to N R T, ये है हमारी ideal gas equation. अब यहाँ पर pressure है कांस्टेंट जो हमने डेफिनेशन में मान लिया था, और जो हमारा temperature है वो भी है हमारा कांस्टेंट, और आर तो है ही गैस कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है 8.314 joule kelvin inverse mole inverse. और यहाँ से हमें पता लगा कि जो हमारा volume है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एन के। अब इसकी जो टिप है वो याद करने की वो है एवोगैड्रो को हम समझ सकते हैं अबे गधे वी एन विन, अबे गधे जीतो, अबे गधे विन। तो हम इन टिप एंड ट्रिक्स को यूज़ करके हम जो gas laws हैं उनको याद कर सकते हैं और उनकी जो डेरिवेशन है उसे भी डिराइव कर सकते हैं। अब हम इसके बात करेंगे ideal gas equation, जो मैं अभी नेक्स्ट टॉपिक बनाऊंगा उसमें मैं उसे आराम से डिफाइन करूंगा। Okay, thank you.